नमस्कार दोस्तों बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है हम सभी को कभी न कभी तुचा से जुड़ी सबस्याओं का सामना करना पड़ता है कोई तुचा पर होने वाले दाग धबों से परिशान रहता है तो कोई ब्लैक हेट्स और वाइट हेट्स है इतना ही नहीं सबसे ज्यादा लोग तुचा पर होने वाले लाल दानों से परिशान रहते हैं खास कर जब मौसम में बदलाब होता है तो चहरे पर बार बार लाल दाने नजराने लगते हैं लाल दाने कई कारणों की वज़ह से हो सकते हैं ये मौहा से एलर्जी की वज़ह से हो सकते हैं इसके अलावा ऐसे कई कारण हैं जो चहरे पर लाल दाने पैदा कर सकते हैं तो चलिए जानते हम आज इस वीडियो में की चहरे पर लाल दाने क्यों होते हैं या चहरे पर लाल दाने होने के क्या है कारण चहरे पर लाल दाने होने के लक्षन रेडनेस, खुजली, ड्राइ स्किन, पपड़ी दार, त्वचा, सूजन और जलन ये भी चहरे पर लाल दाने होने के लक्षन हो सकते हैं चहरे पर लाल दाने होने के कारण एलर्जी मौसम बदलने पर स्केन एलर्जी का सामना अधिकतर लोगों को करना पड़ता है इसकी वजह से चेहरे पर लाल दाने हो सकते हैं इस तिधी में चेहरे पर खुजली जलन का भी एहसास हो सकता है चेहरे पर रेडनस नजर आने लगती है इसलिए अकर आपको बार बार एलर्जी होती है तो आपको इस मौसम में अधिक धान देने की जरूरत है मुहासे मुहासे चहरे पर लाल दाने निकलने का सबसे आम कारण हो सकता है इस सबसे आम स्थिथी होती है चहरे पर छोटे या बड़े लाल दाने निकल सकते है इन दोनों पर खुजरी और जलन की महसूस हो सकती है मौसम बदलने पर चहरे मुहा से अधिक निकलने लगते हैं फोडे फुनसी चहरे पर होने वाले फोडे फुनसी में भी चहरे पर लाल दाने नजर आ सकते हैं इस्तिथी में चहरे पर लाल और उबरे हुए फोडे दिखाई देने लगते हैं यह दर्दनाक हो सकते हैं, इस्तिती में तवचा पर जलान और खुजली का एहसास हो सकता है, कई बार फोडे फुंसी से दरग निकलने लगता है, खासकर बदलते मौसम में फोडे फुंसी होने की संभावना अधिक होती है, तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही, वी वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा,